हेलो फ्रेंड, मैं हूं विनोद और इस वीडियो में आपका स्वागत है। फ्रेंड, मार्केट से आप बहुत सारे स्क्रब लेकर के यूज कर रहे हैं, बट आपको जो रिजल्ट चाहिए वो संतोषजनक उसके परिणाम नहीं मिल पा रहे हैं। जो चेहरे में जो डलनेस है वो आ ही जा रही है, चेहरे में जो रूखापन है वो आ ही जा रहा है, चेहरे में जो झुर्रियाँ हैं वो आ ही जा रही हैं। अगर आपके साथ ऐसा ही हो रहा है फ्रेंड, तो मैं आपको एक प्रोडक्ट से परिचय करा रहा हूँ जिसका नाम है forever aloe scrub. ये फ्रेंड हमारे स्किन के थर्ड लेयर तक जा कर के अपना काम करता है, जो कि हमारी स्किन के तीसरी लेयर होती है जिसे हम हाइपोडर्मिस लेवल कहते हैं। वहाँ तक पहुँच करके यह अपना नरिशमेंट का करने का काम करता है फ्रेंड, और वहाँ पर जो गंदगियाँ हैं उसको जो है बाहर करने का काम करता है। इसकी पहुंच जो है स्किन के थर्ड लेयर तक होती है। चूँकि मार्केट के जो अन्य जो क्रीम होते हैं, स्क्रब होते हैं, वो जो है इस लेवल तक नहीं पहुंच पाते हैं। फ्रेंड, इसमें जो है एलोवेरा के साथ साथ जो है इसमें जो खासकर जो पाई जाती है जो माइक्रो स्पेयर, ये जो है हमारे स्किन में प्रॉपर स्क्रबिंग का काम करता है, बट हमारे स्किन पे इसकी वजह से कोई रूखापन या रैशेस नहीं आ पाते, क्योंकि फ्रेंड ये बिल्कुल नेचुरल रिसोर्स से प्राप्त किया हुआ होता है, जो कि जोजोबा ऑयल से प्राप्त किया हुआ होता है। और जोजोबा ऑयल का अगर हम देखें फ्रेंड, तो जोजोबा ऑयल में जो कंपोनेंट्स पाए जाते हैं वो भी हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। ये भी हमारे स्किन पे जो डेड सेल्स होते हैं उसको जो है ये बाहर निकालने का काम करता है, और हमारे स्किन पे स्किन में जो रूखापन है वो भी ख़त्म करने का काम करता है फ्रेंड। हमारे स्किन पे जो मॉइस्चराइज प्रॉपर तरीके से मॉइस्चराइज कर पाता है ये। तो इस तरह से फ्रेंड ये हमारे स्किन के लिए हर तरह से बेनिफिशियल हो जाता है। अगर हम मार्केट का दूसरे किसी भी फेस स्क्रब के बारे में हम देखें तो उसमें जो स्क्रबिंग के लिए जो यूज किया जाता है फ्रेंड, वो होता है मूंगफली का छिलका, जिसका पाउडर बना करके ज़्यादातर मामलों में उसे डाला जाता है। तो फ्रेंड जब हम उसे स्क्रब करते हैं अपने चेहरे पे, जब उसको अप्लाई करते हैं तो उसके रेसेस हमारे चेहरे पे उसका प्रभाव दिखना शुरू हो जाता है। और साथ ही साथ फ्रेंड उस प्रोडक्ट को दो या तीन दिन के गैप में यूज करने को कहा जाता है, बट आप जो है एलो स्क्रब को पर डे यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड, ये आपके लिए बेनिफिशियल ही है। और फ्रेंड साथ ही साथ जो है ये हमारे स्किन की जो डलनेस है उसको बिल्कुल ख़त्म करने का काम करता है। स्किन में जो मॉइस्चराइजिंग है बिल्कुल उसको प्रॉपर तरीके से करता है, जो स्किन में जो सूखापन है उसको मॉइस्चराइज कर पाता है। साथ ही साथ फ्रेंड हमारे जो स्किन की जो रिन्यूअल प्रोसेस है उसको सही तरीके से ये काम करने में मदद करता है।
फ्रेंड, जब आप इस स्क्रब को यूज करना शुरू करेंगे तो दूसरे तीसरे दिन से ही आपको इसकी बेनिफिट समझ में आने लग जाएगी। जब आप बाहर निकलेंगे और आपसे बातें करने वाले जब खुद ही बोलेंगे कि आपके चेहरे में गजब की ग्लो आ गई है, आखिर आप लगाते क्या हैं, तो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगी कि इससे आपको क्या बेनिफिट हो रहा है। फ्रेंड, इसमें जो है 275 प्रकार के जो है कंपोनेंट्स पाए जाते हैं, जिसमें विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, बहुत सारे और भी पोषक तत्व हैं जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेनिफिशियल हैं।
अब बात आती है फ्रेंड, हम इसको यूज कैसे करें। फ्रेंड, इसको जो है स्क्रब को अपने फिंगर पे दो से तीन बूंद लेकर के अपने फेस पे जो है उसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले फ्रेंड आप अपने फेस को साफ़ कर लें, आपको किसी भी साबुन का सहारा नहीं लेना है। आप नॉर्मल तरीके से जो है आप आ, पानी छिड़क करके जो है अपने चेहरे को साफ़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है अपने फिंगर में दो से तीन बूंद ले करके आप अपने फेस पे अप्लाई करें। जो है बिल्कुल राउंड शेप में जो है आप अपने फेस पे अप्लाई करें और आपको जब लगे कि यह सूखने वाला है तो आप अपने फिंगर को फिर से जो है गीला कर लें और अपने फेस पे जो है उसे गोल गोल घुमाते रहें अपने फिंगर को। इस तरह से आप अप्लाई कीजिए। तो दो से तीन मिनट अप्लाई करने के बाद अगर आपको ये फील हो रहा है कि आपके चेहरे की जो गंदगियां हैं वो बाहर आ गई हैं या चेहरे की जो सफाई है वो हो गई है, तो आप जो है वो फिर पानी से चेहरे को धोने के बाद आप एक सॉफ्ट टॉवल से अपने फेस को जो है थपथपा करके जो अपने चेहरे को सुखा सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड आप चाहें तो फॉरएवर की कोई भी क्रीम यूज कर सकते हैं, बट आपको आर थ्री फैक्टर का यूज नहीं करना है। क्यों नहीं करना है ये मैं आपको अगले किसी वीडियो में बताऊंगा। तो बस फ्रेंड यही प्रोसेस आप रोज़ कीजिए और इसके फ़ायदों का आनंद लीजिए।
तो ये था फ्रेंड फॉरएवर के aloe scrub का छोटा सा परिचय। आप उस व्यक्ति के साथ ज़रूर बैठिए फ्रेंड जिसने यह वीडियो आपको शेयर किया है और बेहतर तरीके से समझने का प्रयास कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। मैं हूं विनोद। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन जरूर क्लिक करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।